यदि कोई कनखजूरा आपके कान में चला जाए तो क्या होता है? दोस्तों, बरसात में सबसे ज़्यादा खतरा रहता है कीड़े मकोड़े का। शायद आपके साथ भी कई बार ऐसा हुआ होगा कि रात को आप सो रहे हो और अचानक कोई चींटी या कीड़ा आपके कान में घुस जाता है, जो बाद में काफ़ी दर्द का कारण भी बनता है। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि अगर कोई कनखजूरा किसी के कान में घुस जाए तो क्या होगा। कनखजूरा जो देखने में काफ़ी खतरनाक होता है। वैसे तो कनखजूरा का जहर और इसका काटना अधिक जानलेवा नहीं होता है, लेकिन फिर भी एक बड़े आकार का कनखजूरा अगर किसी बच्चे को या फिर किसी कमज़ोर दिल वाले आदमी को काट ले तो उसे हार्ट अटैक भी हो सकता है। कनखजूरा कई बार रात को सोते हुए हमारे कान में घुस जाता है, जिसे निकालना कई बार डॉक्टर के लिए भी बहुत मुश्किल का काम हो जाता है। और इसका कारण है कनखजूरा के इतने सारे पैर, जिनकी मदद से वो हमारे कान के अंदर पकड़ बना लेता है, जिसे निकालना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, कनखजूरा अगर किसी के कान में घुस जाए तो कई प्रकार के लक्षण देखने को मिलते हैं, जैसे कि कान का लाल होना, बहुत तेज दर्द होना, कान का बहना या कान में खारिश होना। दोस्तों, अगर कोई कनखजूरा कान में घुस जाए तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए? नंबर वन, सेंधा नमक, जिसे समुद्री नमक भी कहा जाता है। सेंधा नमक बहुत ही बढ़िया तरीका है। अगर कनखजूरा किसी व्यक्ति को कान में घुस जाए तो सेंधा नमक को पानी में मिलाकर कान में डालें, इससे कनखजूरा मर जाता है और वह तैरता हुआ कान से बाहर आ जाता है। नंबर दो, सरसों का तेल या जैतून का तेल। कान में सरसों का तेल या जैतून का तेल गर्म करके उसे डालें। ऐसा करने से कनखजूरा बड़ी आसानी से कान से बाहर आ जाता है। दोस्तों, कई बार होता है कि कनखजूरा कान में बाहर से ही दिखाई देता है। ऐसा होने पर उसे छोटी चिमटी की मदद से बाहर निकाला जा सकता है। कान में दर्द या खुजली होने पर उसे ज़्यादा उंगली से छेड़ना नहीं चाहिए। ऐसा करने से आपको और ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। और अगर आपको कान से खून बहने लगे तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा तब होता है जब कनखजूरा आपके कान में ही काट लेता है।